नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। नागरिकता संशोधन कानून का मुद्दा और शाहीन बाग के इन प्रदर्शनकारियों की आवाज। धारा 144 लगा दी जाती है बीते दिनों। कहा जाता है कि वहां पर अब धरने को हटा दिया जाएगा, लेकिन अभी भी वहां प्रदर्शनकारी मौजूद हैं, धरने पर बैठे हैं और अपनी आवाज सरकार के सामने लेकर जा रहे हैं। लेकिन ये बार-बार एक ही मुद्दा उठता है, प्रदर्शनकारियों को लेकर कई आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल भी किया जाता है। कई लोग अभी भी परेशान हैं कि शाहीन बाग के ये लोग क्यों नहीं समझते कि आपकी वजह से आम लोगों को भी तकलीफ हो रही है। तो यहाँ पर जो शाहीन बाग में धरने पर बैठे हैं वो भी आम लोग हैं, उन्हें भी परेशानी हो रही है। और इस आसान तरीका जो आजमाते हुए देखे जा रहे हैं कि आसानी से बोल दो कि शाहीन बाग में जो प्रदर्शनकारी बैठे हैं उससे हमारा काम काज रुक रहा है, वहां पर ट्रैफिक बाधित हो रहा है, वहां पर आवाजाही रुकी हुई है, तो ऐसे में वो गलत कर रहे हैं, जो सरासर कहना गलत होगा, क्योंकि आप ये आसानी से कह सकते हैं, लेकिन उनकी जगह पर आप अगर धरने पर बैठेंगे तो आपको हकीकत पता चलेगी। अगर आपके पास दस्तावेज नहीं हुए या आपको परेशानी झेलनी पड़ेगी कि आप भारत के नागरिक हैं या नहीं, अगर आपके इस सवालों के पीछे क्वेश्चन मार्क आ जाता है तो आप भी परेशानियों में घिरे रहेंगे और इसका हल निकालने के लिए आपको जद्दोजहद करनी पड़ेगी, आपको दफ्तरों के चक्कर काटने पड़ेंगे, कई ऐसे वक्त बर्बाद करने पड़ेंगे जहां आपके कामकाज भी ठप हो सकते हैं। तो ऐसे में ये कह देना कि वो एक तरीके से परेशानी है, वो गलत है। वहां पर अब, अ, धरने जो, जो पर बैठे हैं, अब जो धारा 144 लगा दी गई है, उसके बाद भी वहां सुप्रीम कोर्ट के वकील साधना हेगड़े और संजय वहां पर जाते हैं, माफ कीजिएगा, संजय हेगड़े और साधना रामचंद्र जो हैं वो वहां पर जाती हैं और वहां पर फिर से बात करती हैं कि ये आपका धरना गलत नहीं है, लेकिन आप अनिश्चित काल तक यहाँ पर नहीं बैठ सकते हैं, जिसमें से 80% जो प्रदर्शनकारी हैं वो इस बात को मान चुके हैं और जो 20% जो अभी भी प्रदर्शनकारी हैं वो कहीं ना कहीं अभी भी सवालों के घेरे में हैं। तो ऐसे में ये बातें सामने आ रही हैं कि होली से पहले शाहीन बाग के ये प्रदर्शनकारी अपना धरना खत्म कर देंगे, बस इन 20% लोगों को मनाया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि ये उनकी हार नहीं है।
इतना लंबा प्रदर्शन आज से पहले नहीं देखा गया है, जहां ढाई महीने क्या तीन महीने होने को जा रहे हैं और वहां पर अभी भी महिलाएं सड़कों पर बैठी हुई हैं। तो ये ना तो छोटा धरना है और इसी के धरने की वजह से और राज्य में, यहाँ तक कि विदेशों में भी इसकी लहर देखी जा रही है, वहाँ भी इन धरनों का समर्थन किया जा रहा है। तो ना तो ये छोटा धरना है, ना ही उनके हौसले छोटे हैं। तो ऐसे में उनकी ये हार नहीं है, एक मिसाल कायम करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। लेकिन क्या धरना हटाना एक तरीके से हार मानी जाएगी? अगर वो धरना अपना कायम करना चाहते हैं तो शाहीन बाग से अलग रास्ते पे भी कर सकते हैं। यहाँ तक कि शाहीन बाग में अगर वो धरने पर बैठे हैं तो आधे से ज़्यादा रास्ते खुल सकते हैं, खुल सकते हैं और खुद वहाँ पर ओखला से कालिंदी कुंज का रास्ता शाहीन बाग के प्रदर्शनकारियों ने बैरिगेटिंग हटाकर खुद खोला था। तो ऐसे में पुलिस भी वहाँ खुद से बैरिगेटिंग करे हुए है, जो शाहीन बाग पर थोपा जाता है, और उसी का आरोप को हटाते हुए खुद शाहीन बाग के प्रदर्शनकारियों ने वहां से बैरिगेटिंग हटाई थी। तो अब ऐसे में आवाजाही भी हो सकती है, उनका धरना भी कायम हो सकता है, लेकिन उनको हटाने की ये मुहिम क्या पूरी होगी? क्या होली से पहले वो धरना खत्म हो जाएगा? क्या कहना है आपका, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9 news.